जय हिंद एवरीवन, स्वागत है आपका exam pathshala by Mohit Kumar. Guys, class ninth जो स्टूडेंट क्लास एट्थ से क्लास नाइन्थ में पहुंच रहे हैं उनके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट बात ये है कि अब उनके लिए सबसे बड़ा चैलेंज है सर सिलेबस क्या रहेगा, क्लास नाइन्थ का आपका सिलेबस क्या रहेगा, कौन सी बुक्स रहेंगी, कौन से बुक्स आपको फॉलो करना है जिससे आप क्लास नाइन्थ में 98% या 97% क्या करें, स्कोर गेन कर सकें। तो ये जो आपके मन में डाउट रहे हैं कि कौन क्लास नाइन्थ में कौन से सब्जेक्ट लें, कौन से टॉप फाइव सब्जेक्ट्स रहती हैं, एक बात बता दूंगा इस, आप ध्यान रखना, क्लास नाइन्थ में जो होता है टॉप मेन फाइव सब्जेक्ट रहती हैं, टॉप मेन कितनी फाइव सब्जेक्ट रहती हैं और एक ऑप्शनल। कहीं कहीं किसी स्कूल में आपको क्या मिलेगा, टॉप फाइव ही सब्जेक्ट रहेंगे, किसी स्कूल में सिक्स सब्जेक्ट रहेंगी, बट आपके मार्क्स जो होते हैं टॉप फाइव सब्जेक्ट के ही ऐड किए जाते हैं, एक ऑप्शनल सब्जेक्ट होती है, ठीक है। तो अब आपको बता दूं कि जो है अब टॉप फाइव सब्जेक्ट कौन सी रहने वाली हैं। तो कुछ स्टूडेंट ये सर्च कर रहे थे क्लास में नाइन्थ में कौन कौन सी सब्जेक्ट्स रहेंगी, तो मैं सब्जेक्ट बता दूं तो गाइस ध्यान रखना, आपकी सब्जेक्ट्स जो है एक तो मैथ्स रहेगी, मैथ्स रहेगी और मैथ्स का जो है सिलेबस मैं आपको अभी देखो यहाँ पे मैंने नोट रख रखा हूँ, अब आपको बताने वाला हूँ कौन से चैप्टर्स जो हैं आपके सिलेबस में आ रहे हैं। एक मैथ्स हो गई एस, और एक क्या है साइंस हो गई, साइंस, मैथ्स, साइंस, और आपने जो क्लास एट्थ में पढ़ रखा होगा एसएसटी, एसएसटी का मतलब सोशल साइंस, ये आपकी एक सब्जेक्ट रहने वाली है। आपके पास इंग्लिश रहेगी, इंग्लिश रहेगी, हिंदी है, और ठीक है इंग्लिश है, हिंदी है, और ऑप्शनल सब्जेक्ट में आपके पास कंप्यूटर हो सकती है, जो भी आप बहुत सारे ऑप्शनल सब्जेक्ट में आती हैं, बट ये top main five subjects maths है, इंग्लिश है, सोशल साइंस है, साइंस है और हिंदी है, ठीक है। अब ये तो आपकी सब्जेक्ट्स हैं, बट अब आप कुछ स्टूडेंट जो है, कुछ स्टूडेंट को डाउट रहता है कि सर सब्जेक्ट्स कौन सी, मतलब जो मेन सब्जेक्ट्स हो गई तो इनमें कौन सी बुक्स चलेंगी। तो आपको अभी क्लास आपका आप क्लास नाइन्थ में एंट्री कर चुके हैं और आप क्लास बुक्स लेना चाहते हैं तो मैं बता दूंगा इस अभी आप ओनली NCERT की ही बुक्स परचेज कीजिए, NCERT की ही बुक आप क्या कीजिए परचेज परचेज कीजिए। अभी आपको कोई बुक्स नहीं लेना है जब तक आपके स्कूल की तरफ से आपको गाइडेंस नहीं दिया जाए। जो आपके स्कूल वाले टीचर आपको सजेस्ट कर रेफरेंस बुक्स वो ले सकते हैं, बट आ, अगर आप NCERT ही पढ़ रहे हैं तो NCERT ही पढ़कर आप क्या कर सकते हैं, नाइन्थ में नाइन्टी एट या नाइन्टी सेवन परसेंट आप गेन कर सकते हैं, मार्क्स ला सकते हैं। तो ये अगर और गाइस आप यदि हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। सब्सक्राइब इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि इस चैनल पे आपको कंप्लीटली क्लास नाइन से रिलेटेड जो भी न्यूज़ होगी और सारे साथ साथ ही आपको maths, science, social science, Hindi सभी सब्जेक्ट आपको हमारे चैनल पे कंप्लीटली पढ़ने को मिलेगा। कोई पैसा आपको पे करना नहीं होगा, ठीक है। सभी क्लासेस की आपको पीडीएफ अवेलेबल करा दी जाएंगी, तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा लें, ठीक है। और ज़्यादा इस जानकारी को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। ये क्लास नाइन्थ का जो है मैथ्स का सिलेबस है, मैथ्स का सिलेबस है।
आपको मैं दिखाऊंगा कि क्लास नाइन्थ में जो मैथ्स में चैप्टर्स कौन कौन से आ रहे हैं और S S social sorry science का भी सिलेबस आपको दिखाऊंगा। तो वीडियो को स्किप नहीं करना है, वीडियो को आपको कंप्लीटली लास्ट तक देखना जरूर है, ठीक है। वीडियो को आप लास्ट तक कंप्लीटली देखिए। और ये मैथ्स का सिलेबस है, ncert के मैथ्स में क्लास नाइन्थ में मैथ्स में कौन से चैप्टर्स हैं आपको देखना। तो मैं बता दूं, आप क्लास एट्थ से क्लास नाइन्थ में आ रहे हैं तो आपको जो क्लास नाइन्थ की मैथ्स में जो चैप्टर्स हैं, सबसे पहले चैप्टर्स है नंबर सिस्टम। नंबर सिस्टम ये ncert की जब बुक्स लाएंगे गाइस, आप लोग क्या करेंगे उसमें देखेंगे सबसे पहला टॉपिक है नंबर सिस्टम। और गाइस आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, बेल आइकन को दबा लें। कंप्लीटली आपको जो भी क्लास नाइन से लेटेस्ट न्यूज होगी, लेटेस्ट अपडेट्स होगी, साथ ही साथ चैनल पे आपको कंप्लीटली पढ़ाया जाएगा फ्री ऑफ कॉस्ट, कोई पैसा नहीं पड़ना। तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जानकारी को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर जरूर करें। ये तो मैथ्स के जो चैप्टर्स हैं, मैथ्स के चैप्टर में पहला चैप्टर गाइस क्या है, नंबर सिस्टम। सेकंड चैप्टर क्या है, पॉलिनोमियल है। सेकंड चैप्टर क्या है, पॉलिनोमियल है। घबराना नहीं है, मैथ्स में मेरी गारंटी है आपको हंड्रेड आउट हंड्रेड दिलवाने की। मैथ्स में जिसकी भी मैथ्स बेस वीक है, जिसकी भी मैथ्स, जिस स्टूडेंट की भी मैथ्स क्या है वीक है, तो क्या कर दिया आप हमारे चैनल से जुड़ जाइए, क्योंकि इस चैनल पे आपको मैं completely zero to hero level maths पढ़ाने वाला हूँ। जीरो टू हीरो लेवल का मीन्स बेसिक टू एडवांस पढ़ाऊंगा आपको। भले ही मल्टीप्लाई एडिशन सब्ट्रैक्शन आता हो, आप क्या है बिल्कुल बेसिक से पढ़ने को मैथ्स पाएंगे इस चैनल पे। थर्ड चैप्टर है कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री, ठीक है। फोर्थ चैप्टर है linear equation of two variable. Fifth chapter है introduction of Euclid geometry. Six chapter है lines and angle. Seven chapter है ट्रायंगल। एट चैप्टर है क्वाड्रिलेटरल। तो ये चैप्टर्स हैं, अभी आपको दिखा रहा हूँ कंप्लीट चैप्टर्स, जितने भी क्लास नाइन्थ में मैथ्स में कंप्लीट चैप्टर्स हैं। टोटल आपको फिफ्टीन चैप्टर्स होंगे मैथ्स में। कितने टोटल फिफ्टीन चैप्टर्स होंगे। इन फिफ्टीन चैप्टर्स में आपको बता दूंगा इस क्या है। नाइन्थ चैप्टर क्या है, area of parallelogram and triangle है। टेंथ चैप्टर आपका सर्कल है। इलेवन चैप्टर आपका कंस्ट्रक्शन है। ट्वेल्थ चैप्टर आपका हीरोन्स फार्मूला है। Thirteen chapter surface area and volume है। फोर्टीन चैप्टर स्टैटिक्स है। फिफ्टीन चैप्टर प्रोबेबिलिटी है। बहुत ही नॉर्मल सिलेबस है, कोई घबराने की जरूरत नहीं, ज़्यादा टफ नहीं। आप चाहे बेसिक मैथ्स लेना चाहे एडवांस। जो लोग सोचते हैं सर बेसिक एडवांस में क्या है, चैप्टर बच्चे सेम रहेंगे, सेम सिलेबस रहेगा। बेसिक और एडवांस में इतना डिफरेंस आपको देखने को मिलेगा। बेसिक में क्वेश्चन का लेवल जो होता है ncert से ही आता है, और एडवांस में थोड़ा दो चार क्वेश्चन क्या होते हैं एक्स्ट्रा, थोड़ा ncert से हटकर बना दिए जाते हैं। बट वो जब आपका कॉन्सेप्ट क्लियर है तो कहीं से बनाया जाए, डिजिट ही तो चेंज करेंगे, तो घबराने की जरूरत नहीं। बेसिक एडवांस में कोई ज़्यादा डिफरेंस नहीं आपको देखने को मिलेगा। तो आप जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, आप सब्सक्राइब नहीं करते हैं और बेल आइकन को जरूर दबा लें। ये आपको मैंने बताया मैथ्स का सिलेबस। और गाइस बता दूं, अभी cbse की तरफ से लेटेस्ट सिलेबस नहीं जारी, जारी हुआ है, जिसमें अभी कोई आप नहीं कह सकते कि कितना टर्म वन और टर्म। अभी आपको बता दूं, अगर आप क्लास नाइन्थ में पहली बार आए हैं तो अभी cbse का पहले जो टर्म था, सिस्टम था पेपर लेने का सिस्टम ये था, टर्म वाइज पेपर हुआ था, term one plus term two. Term one means, ठीक है, जैसे आप लोग हाफ ईयरली एनुअल एग्जाम देते थे क्लास एट्थ में, जैसे आपने क्लास सिक्स सेवन एट्थ में हाफ ईयरली एनुअल एग्जाम दिए, वैसे ही यहाँ पे सिस्टम है टर्म वन एंड टर्म टू। तो घबराने की जरूरत नहीं, टर्म वन और टर्म टू में कोई डिफरेंस ज़्यादा नहीं है, जैसे आप लोग हाफ ईयरली एनुअल देते आ रहे वही ऐसे सिस्टम है। तो अभी सिलेबस जैसे जारी हो जाएगा, बट आपको इसमें हमने बता दिया क्लास नाइन्थ में जो मैथ्स में ncert के चैप्टर्स कौन से, आप चैप्टर देख सकते हैं, कोई घबराने की जरूरत नहीं है। और जल्दी से आप चल-, लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि इस पर कंप्लीटली आपको जीरो टू हीरो मैथ्स पढ़ाएगी, भले मैथ में बहुत वीक हूँ। अब ये गाइस मैं बता रहा हूँ साइंस का सिलेबस, अगर आप कहेंगे तो मैं हर सब्जेक्ट का आपको चैप्टर बता दूंगा, और आपको बुक्स अभी जो बता रहा हूँ ncert की बुक्स आपको ओनली खाली क्या करना है, ncert की ही गाइस क्या कर दीजिए, पर-, परचेज कीजिए ncert की, ठीक है, ncert की ही आप क्या करिए बुक्स ओनली अभी परचेज कीजिए, जब तक आपको कॉलेज की तरफ से, आपके स्कूल की तरफ से आपको बताना दिया जाए, ठीक है। तो घबराना नहीं है और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए। ये साइंस का सिलेबस है, धुआं उड़ाना है, धुआं गर्दा उड़ाना चाहते हैं आप नाइन्थ में 98 या 97% का आप लाना चाहते हैं तो आप जल्दी से हमारे चैनल से जुड़ जाइए। गारंटेड है मैथ्स में मेरी जिम्मेदारी, आपको 100 आउट ऑफ 100 होंगे आपके मार्क्स। तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करिए। साइंस के सिलेबस में गाइस मैं बता दूं, ये साइंस का सिलेबस है और ncert के चैप्टर्स इसमें कौन से साइंस में आते हैं तो बता दूं। चैप्टर फर्स्ट जो है, चैप्टर फर्स्ट का नाम है matter in our surrounding. Chapter first जो गाइस है ncert, इसका नाम है matter in our surrounding. Chapter two है matter is around us pure. Chapter third है atoms and molecules, atoms and molecules. और चैप्टर फोर्थ है जो है आपका स्ट्रक्चर ऑफ एटम, ठीक है। चैप्टर फाइव जो है आपका फंडामेंटल यूनिट ऑफ लाइफ। तो ये चैप्टर्स हैं, अभी कंप्लीटली चैप्टर बता रहा हूँ, आपको पता चल जाए टोटल कितने चैप्टर्स हैं, अभी लास्ट में आपको पता चल जाएगा, ठीक है। चैप्टर, ठीक है, इसके बाद चैप्टर सिक्स क्या है गाइस, थिसूस है। चैप्टर सेवन क्या है, डाइवर्सिटी इन लिविंग, ठीक, ऑर्गेनिज्म। और एक बता दूं, साइंस में जो है, साइंस को तीन पार्ट में कैटेगराइज किया गया, एक में फिजिक्स, ठीक है, केमिस्ट्री और बायोलॉजी। बट आपको ncert की बुक में तीनों चैप-, तीनों बुकें जो एक साथ मिलेंगी आपको, ठीक है। तो इसमें घबराने, सारे चैप्टर्स इसी में हैं, बायोलॉजी के भी, ncert के भी और क्या कहते हैं फिजिक्स के भी। बट आप रेफरेंस बुक लेंगे तो रेफरेंस बुक्स अलग-अलग भी आती हैं, फिजिक्स की अलग आती है, केमिस्ट्री की अलग आती है, बायोलॉजी की अलग आती है। तो अभी रेफरेंस बुक्स जब तक आपके स्कूल में ना बताया जाए तब तक ना परचेज कीजिए, अपना पैसा मत वेस्ट करना, ठीक है। इसके बाद चैप्टर एट है मोशन, चैप्टर नाइन है force all and law of motion, chapter ten है ग्रेविटेशन। और इसके बाद चैप्टर आपको इलेवन बता दूंगा इस, तो चैप्टर इलेवन है आपका वर्क एनर्जी, चैप्टर ट्वेल्व है आपका, ठीक है, चैप्टर ट्वेल्व है साउंड चैप्टर है, chapter thirteen why do we fall ill, chapter fourteen है नेचुरल रिसोर्सेज, चैप्टर 15 है इम्प्रूवमेंट इन फूड रिसोर्सेज, ये कंप्लीटली आपके मैथ्स में 15 चैप्टर्स हैं, साइंस में भी आपके 15 चैप्टर्स हैं, ठीक है, तो घबराना नहीं। और इस चैनल पे आपका मेरा टारगेट है कि आपके मैथ्स में 100 आउट ऑफ 100 दिलवाना मेरी गारंटेड है, तो आप जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लिया। साइंस में भी आपको 90 प्लस ही मार्क्स होंगे, तो आपको हर सब्जेक्ट हमारे चैनल पे कंप्लीटली पढ़ाई जाएगी, आप चैनल से जुड़ जाएँ। ये चैप्टर्स थे और अभी आपको घबराना नहीं, अभी आप ओनली NCERT बुक्स परचेज कर लीजिए। और अभी सिलेबस जो है आपका टर्म 1 और प्लस टर्म 2 के अकॉर्डिंग आपको डिसाइड हो जाएगा कौन से चैप्टर्स आपके टर्म 1 में आए पूछे जाएंगे, कौन से चैप्टर्स आपके टर्म 2 में पूछे जाएंगे। तो इस जानकारी को ज़्यादा से ज़्यादा जितने भी आपके जानने वाले मित्र और दोस्त हैं उनको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, इनको उनके मन में ये जो है डाउट्स हैं दूर हो सकें, कितने चैप्टर्स आ रहे हैं, क्या चैप्टर्स हमें कर, करने की जरूरत, कौन सी बुक्स अभी फॉलो करने की ज़रूरत है। धन्यवाद, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।